असलाम वालेकुम दोस्तों आपका इस्तिक्बाल है हमारे यूट्यूब चैनल में आज मैं आपको बताने जारी होगी कैसे आप सिर्फ दो पून दूद से कर सकते हैं किसी को भी अपने प्यार में पागल जी हाँ दोस्तों मौलाना जी का बनाया हुआ ये बहुत ही बहतरीन अमल है अगर आपने इस अमल को कर लिया तो आपकी प्रेमिका हमेशा हमेशा के लिए आपकी हो जाएगी वो आपसे इतना जादा महबबत करने लग जाएगी कि आपको छोड़ कर किसी और चीज के बारे में सोच नहीं पाएगी आप उसे जो भी करने के लिए कहेंगे वो तुरंत करने के लिए राजी होगी अगर आप चाहते हैं अपनी महबबत को और भी जादा बढ़ाना या फिर आप किसी से बहुत जादा महबबत करते हैं और चाहते हैं कि वो भी आपसे बेंतहा महबबत करने लग जाए तो आप इस अमल को जरूर कीजिए इस अमल को हमारे बहुत सारे दर्शकों ने किया है साथी साथ मौलाना जी के पास जो लोग आते हैं जिने अपनी प्राब्लम सॉल्व करवानी होती है उन लोगों को भी ये अमल दिया गया है और सभी लोगों को इसका फाइदा हुआ है तो आज मौलाना जी के ही इस अमल के बारे में मैं आपको बताने जा रही हूँ जिसको अगर आपने सिर्फ एक बार कर लिया तो आपकी भी महबबत आपके पास आ जाएगी सबसे पहले आपको क्या करना है कि एक छोटे से चमच में आपको थोड़ा सा दूद ले लेना है क्योंकि यहां पर हमें सिर्फ दो बून दूद की जरूरत है इसलिए आप बहुत थोड़ा सा दूद लेजिए दूद के लिए एक बाद ध्यान रखिएगा कि आपको कच्छा दूद लेना है, आपको दूद को अबालना नहीं है पहले मार्किट से लाने के बाद आपको उसे एक छोटे चमच में अकटोरी में निकाल के रख लेना है और उसी दूद का इस्तमाल करना है अब जो आपको दूसरी चीज़ करनी है वो ये कि जब आप इस अमल को करने बैठेंगे तो इस बात का ध्यान रखना है कि आपको पहले वजू कर लेना है साफ कपड़े पहन लेने है और उसके बाद वो कटोरी का दूद लेकर एक जगे बैठ जाना है आपको अपने हाथ में दो बून दूद निकालना है वहाँ से कटोरी में से दो बून दूद निकाल लीजिए अपने हाथ की हतेली पे आपको रख लेना है और उसके बाद आपको उसके उपर दम करना है दम करने के लिए आपको ये बोलना होगा या अलीमू तद जी हां इस चीज को बोलने के बार आपको उसके उपर दम कर देना है फूप मार देनी है और उसके बार जो आपने दो बून दूद निकाला होगा उसके उपर आपको अपनी प्रेमिका का नाम बोलना है जो भी आपक उस दो बून दूद को एक छोटी कटोरी में पानी लेना है और उसके बाद उसमें मिला देना है पानी में जब ये दो बून दूद आप मिलाएंगे तो उसकी जो पूरी तरह से वो मिल जाएगा उसके बाद इस पानी को आपको अपनी प्रेमिका को पिला देना है अगर आप इस दूद को नहीं पिला पाते हैं किसी कारण से अगर आप अपनी प्रेमी का को ये पानी नहीं पिला पारे हैं तो आपको क्या करना है कि इस पानी को लेकर जाना है और किसी ऐसी जगे पर इसको लेकर जाना है जहां पर कोई काटे का प्लेड हो या कैक्टस होता ह या फिर कोई भी ऐसा पौधा हो जिसमें काटे लगे हो आपको वहाँ पर इस पानी को डाल देना है वापस लोट कर आ जाना है और उसके बाद दुबारा से वजू कर लेना है साफ कपड़े पहन लेना है आप यकीन मानिए बहुत सारे लोगों ने इस अमल को किया और उन्हे इस अमल को करके देखिए अगर आपका कोई भी सवाल हो आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमारे नंबर पर कॉल करके हमसे पूछ सकते हैं आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मिलते हैं अग्रे वीडियो